हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो इसके आगे के वीडियो लेक्चर में मैं क्वेश्चन बताई थी, इसके पहले वाले में 120 तक आपको क्वेश्चन से बता दिए थे। तो यहाँ पे इस वीडियो लेक्चर में 121 से क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसके पहले मैं, मैंने बहुत सारे आप वीडियो बनाए हैं क्वेश्चन के इम्पॉर्टेंट, तो प्लेलिस्ट में जाके आप सारे इसके पहले वाले वीडियो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं 121 पे पादप शारीरिकी को क्या कहा जाता है। पादप शारीरिकी को क्या कहा जाता है? फोर ऑप्शन है आपका, जंतु शरीर रचना विज्ञान, स्थलाकृति, शरीर, शरीर संरचना, रचना विज्ञान एंड मानव न्यायिकी एंड वनस्पति शल्यक्रिया। तो यहाँ पे आप करेक्ट कर लीजिएगा, आ ऑप्शन करेक्ट नहीं है। पादप शारीरिकी को क्या बोला जाता है? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वनस्पति शल्यक्रिया बोला जाता है, वनस्पति विज्ञान बोला जाता है जिसमें पौधों की स्टडी करते हैं, और जंतु शरीर रचना विज्ञान में जंतुओं की स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बा हो जाएगा, बा करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आ ऑप्शन दिया है, ये इनकरेक्ट आंसर है। 122 पे देखते हैं, सकल शरीर रचना को कहा जाता है मानव शरीर रचना विज्ञान, सतही शरीर रचना एंड तुलनात्मक शरीर रचना एंड सूक्ष्म शरीर रचना। तो इसमें क्या हो जाएगा? सकल शरीर रचना को कहा जाता है मानव शरीर रचना विज्ञान। तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 123 पे देखते हैं, जलने से होने वाले घाव पर निम्न में से किनमें भिगोकर मुलायम कपड़ा या रुई रखनी चाहिए? Potassium permanganate, sodium carbonate, sodium bicarbonate या सोडियम क्लोराइड। तो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट हो जाएगा। सोडियम कार्बोनेट बाइकार्बोनेट क्या करेंगे? भिगोकर मुलायम कपड़ा या रुई रखनी चाहिए। तो सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 124 पे देखते हैं, डॉट डॉट दिया है आपका, स्पेस दिया है, स्थिति समीपस्थ के विपरीत होती है। दूरस्थ स्थिति क्या होती है? समीपस्थ के विपरीत होती है, अपोजिट होती है। तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 125 पे, हमारे शरीर में कितने प्रकार की मुख्य गुहाएं होती हैं? तो दो प्रकार की मुख्य गुहाएं होती हैं, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 126 पे, पृष्ठीय गुहा कितने भागों में उपविभाजित है? तो आपका आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पृष्ठीय गुहा दो भागों में विभाजित होती है। अच्छे से आप लोग पूरे क्वेश्चन के जो भी ऑप्शन दिए हैं रीड करके तभी आप टिक करिएगा। यहाँ पे तो सामने आपको आंसर दिया है तो आप आसानी से देख के टिक कर लेंगे। जब तक एक एक दो दो बार रिवाइज नहीं करेंगे तब तक कन्फ्यूजन रहेगी क्वेश्चंस में। तो आप पृष्ठीय गुहा कितने भागों में उपविभाजित है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा आ, दो भागों में विभाजित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं, देखिए 127 पे पृष्ठीय गुहा के पहले भाग में शामिल है कपाल गुहा, उदर गुहा, मेरुदंड गुहा, श्रोणी गुहा। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा पृष्ठीय गुहा के पहले भाग में कपाल गुहा शामिल होती है, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 128 पे देखिए, सिर का कौन सा सिरा सबसे ऊपर की स्थिति में होता है? तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऊर्ध्व सिरा सबसे ऊपर की स्थिति में होता है। 129 पे देखिए, शरीर से देखी जा सकने वाली शारीरिक संरचनाओं का अध्ययन है। देखिए सिर का कौन सा सिरा सबसे ऊपर की स्थिति में होता है? तो ये ऑप्शन ऊर्ध्व सिरा होता है जो सबसे ऊपर की स्थिति में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 129 पे, शरीर से देखी जा सकने वाली शारीरिक संरचनाओं का अध्ययन है। तो आपका आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सतही शरीर रचना। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 130 पे, पीछे की ओर श्रोणी गुहा से तथा पूर्व काल में डायाफ्राम द्वारा कौन सी गुहा पश्च रूप से शरीर की भित्ति से जुड़ी होती है? तो आपका आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उदर गुहा होता है जो शरीर की भित्ति से जुड़ी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 131 पे, अस्थि के अध्ययन को क्या कहते हैं? अस्थि के अध्ययन को अस्थि विज्ञान कहते हैं, तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 132 पे देखते हैं, इनमें से कौन कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है? तो खनिज संग्रह, अंग की सुरक्षा, गति, उपापचय। उपापचय क्या होता है? कंकाल तंत्र का कार्य नहीं होता है, तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 133 पे, अक्षीय कंकाल में कितनी अस्थियां होती हैं? तो आप कितनी अस्थियां होती हैं, मतलब हड्डियां होती हैं, तो 80 होती हैं, तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 134 पे देखते हैं, खोपड़ी में चेहरे की कितनी अस्थियां होती हैं? खोपड़ी के चेहरे में कितनी अस्थियां होती हैं, कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? तो 14 हड्डियां पाई जाती हैं, तो द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 136 पे, उरोस्थि की आकृति होती है, तो बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका, टी आकृति का होता है उरोस्थि। तो आप देख लीजिए इसमें T C U N S दिया है, तो आपका बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, टी आकृति। 137 पे देखते हैं, कौन सी अस्थि को जिहा अस्थि के रूप में जाना जाता है? तो आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कंठिका अस्थि। कंठिका अस्थि क्या होता है? जिहा के रूप में जाना जाता है, तो आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 138 पे देखते हैं, मनुष्य के पास कितने कशेरुक होते हैं? तो आपका आ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 33 कशेरुक होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं 139 पे, मेरुदंड कितने क्षेत्रों में विभाजित हैं? तो द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 4। 4 में आपका मेरुदंड विभाजित होता है 4 क्षेत्र में।
वन फोर्टी पे देखते हैं, एक हाथ में कितनी अंगुलिस्थियाँ होती हैं? तो आपका सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सात, सॉरी, एक हाथ में कितनी होती हैं? फोर्टीन होती, चौदह आपकी होती हैं, तो सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वन फोर्टी वन में देखते हैं, नितंब अस्थि के ऊपरी विस्तारित भाग को कहा जाता है इलियम। इलियम बोलते हैं, तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वन फोर्टी टू में देखते हैं, श्लेष संधि को कहा जाता है चल संधि। श्लेष संधि को क्या बोलते हैं? चल संधि बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं वन फोर्टी थ्री पे, मानव शरीर की सबसे अस्थि, सबसे लंबी अस्थि कौन सी होती है? तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सबसे बड़ी हड्डी आपकी फीमर होती है, जो जांघ की हड्डी होती है, जो आपके पैर में पाई जाती है, तो आपका बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं वन फोर्टी फोर पे, निम्नलिखित में से कौन सी अग्रपात की सबसे लंबी अस्थि है? ह्यूमरस। ह्यूमरस क्या होती है? सबसे लंबी अस्थि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं वन फोर्टी फाइव पे, ये आपका लोगो बना हुआ है, ये अब इसका अर्थ क्या होता है? तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रास्ता बंद है, इसका मतलब हो जाएगा, ऐसा डायग्राम आपका एग्जाम में आएगा तो इसका मतलब हो जाएगा रास्ता बंद है, तो सा ऑप्शन पे आप टिक करिएगा, करेक्ट हो जाएगा। दूसरा देखिए, एक आपका बना हुआ है डायग्राम, इसका अर्थ क्या होता है? कुशल है, यहाँ ठहरो, पानी गंदा है, रास्ता बंद है। इसका मतलब सभी को पता है क्योंकि सब लोग बनाते भी हैं ये डायग्राम, ओम के साथ में ये बनता है, तो आपका क्या हो जाएगा? कुशल हो जाएगा, सब सही है। तो वन फोर्टी सिक्स पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वन फोर्टी सेवन पे देखिए, घाव साफ करने के लिए लगाते हैं Iodex, Vicks, Burnol, spirit. Spirit का यूज करते हैं घाव साफ करने के लिए, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। जितने मैं क्वेश्चन आप लोगों को बता रही हूँ हर वीडियो लेक्चर में, आप लोग डेली डेली देख लीजिए, इसी में से आपके एग्जाम में मिल जाएंगे। बहुत ही मतलब आपको यूनिट वाइज क्वेश्चन हैं, तो इन्हीं में से क्वेश्चन कोई ना कोई आपका एग्जाम में आएगा। तो अभी फर्स्ट यूनिट आज आपकी कंप्लीट हो जाएगी, सेकेंड यूनिट के आपके जितने भी आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको वीडियो बना दूंगी। नेक्स्ट देखते हैं वन फोर्टी एट पे, रेड क्रॉस का कार्य है। रेड क्रॉस का कार्य क्या होता है? असहाय सेवा, दीन दुखी की सेवा, निर्धन सहायता, उपयुक्त सभी। तो द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वन फोर्टी नाइन पे देखिए, रेड क्रॉस को इंग्लैंड में प्रथम बार स्थापित किया गया सन अठारह सौ eighteen seventy nine. Red cross को इंग्लैंड में प्रथम बार स्थापित किया गया 1879 में स्थापित किया गया था, तो आ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं 150 पे, धमनीय रक्त स्राव में है क्या होता है? खून चमकीला और उछलता हुआ बाहर निकलता है, यही करेक्ट ऑप्शन है आपका। खून चमकीला होता है, उछलता हुआ बाहर निकलता है धमनीय रक्त स्राव में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 151 पे, हड्डी की टूट के लक्षण हैं तो सूजन एवं दर्द, शक्ति की कमी, अंग में हिलने डुलने की अक्षमता, तो ये सारे कारण आपके होते हैं, लक्षण होते हैं, तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 152 पे, प्राथमिक उपचार का तात्पर्य है, तो बा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, घायल व्यक्ति का डॉक्टरी उपचार से पूर्व उपचार। मैंने आपको वीडियो भी एक बनाया हुआ है, इंट्रोडक्शन बताया है आपको, प्राथमिक उपचार क्या होता है, महत्व क्या होता है, ये सारे मैंने आपको बना दिया है, तो आप इसमें वीडियो भी देख सकते हैं। तो क्या-क्या होता है प्राथमिक उपचार, कैसे उसकी डिफिनीशन क्या होती है और उसके महत्व क्या होते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 153 पे, प्राथमिक उपचार का मुख्य उद्देश्य है, तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर से आने से पूर्व व्यक्ति की स्थिति को बिगड़ने नहीं देना। जब तक डॉक्टर नहीं आ जाता है तब तक कि जो भी पेशेंट है उसकी स्थिति को बिगड़ने ना देना, यही आपका प्राथमिक उपचार का मुख्य उद्देश्य होता है। नेक्स्ट देखते हैं 154 पे, प्रारंभिक उपचार बक्से में क्या वस्तुएं होती हैं। प्रारंभिक उपचार First Aid बॉक्स जो होता है आपका, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो प्राथमिक उपचार हेतु आवश्यक दवाएं व वस्तुएं, तो आ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 155 पे देखिए, सर्वप्रथम प्राथमिक चिकित्सा किस देश में शुरू हुई? तो सबसे पहले प्राथमिक चिकित्सा कहाँ स्टार्ट हुई थी? भारत में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप अच्छे से देख लीजिएगा कि सर्वप्रथम प्राथमिक चिकित्सा किस देश में शुरू हुई, तो भारत में आपके शुरू हुई, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 156 पे देखिए, इंग्लैंड में प्रथम बार सेंट हारन एम्बुलेंस एसोसिएशन ने कब प्राथमिक सहायता शब्दावली को शासकीय शासकीय रूप में अपनाया? तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अभी इसके पहले भी एक क्वेश्चन आप लोगों ने किया है, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 1879 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1877 में इंग्लैंड में इस व्यवस्था का सूत्रपात किस रूप में हुआ? इसके पहला वाला क्वेश्चन सेम है, Saint John ambulance association of England, उसी का आंसर है, तो दोनों ही आंसर आपके एक ही क्वेश्चन से मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं 158 पे, कच्ची टूट अस्थि भंग होता है।
कच्ची टूट अस्थि भंग होता है बच्चों में। बच्चों में क्या होता है, जो अस्थि होती हैं वो वो क्या होता है, इसका टूट जाती हैं, बहुत जल्दी इनकी हड्डियाँ हो जाती हैं, टूट जाती हैं, तो बच्चों में होता है। नेक्स्ट देखते हैं 159 पे, जब हड्डी टूटने के साथ घाव भी होता है तो कहते हैं, तो क्या बोलते हैं, विषम अस्थि भंग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 160 पे, मोच के लक्षण होते हैं। मोच के लक्षण क्या होते हैं, तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जोड़ के बंधनों का खिंच जाना या कट जाना। कहाँ पे थे हम लोग, 160 क्वेश्चन पे देख रहे थे, मोच के लक्षण होते हैं। मोच के लक्षण क्या होते हैं, जोड़ों के बंधनों का खिंच जाना या कट जाना। नेक्स्ट देखते हैं 161 पे, विष के मुख्य प्रकार हैं। विष के मुख्य प्रकार क्या होते हैं, तो आपका सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अम्लयुक्त विष पदार्थ। 162 पे देखते हैं, फफूंदी धातुओं का जहर, सड़ा हुआ भोजन या विष आदि आते हैं। क्षोभ कारक, ये सब किसमें आते हैं, क्षोभ कारक में आते हैं, तो द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 163 पे देखते हैं, धतूरा, अफीम, गांजा, क्लोरोफार्म, कचू, केचुआ, कुचला आदि आता है। किसमें आता है, अम्लयुक्त में आता है, तो आपके ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 164 पे, जलन कहलाता है जब, जब क्या होता है, आग या दहकती हुई वस्तु से देह जल जाता है तो क्या कहलाता है, जलन कहलाता है, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन सबको पता है। तो देखते हैं नेक्स्ट 165 पे, स्नान का हमारे देश में सबसे उत्तम समय है। कौन सा समय सबसे उत्तम होता है स्नान करने का, सायंकाल, प्रातःकाल, दोपहर, इनमें से कोई नहीं। बहुत लोगों को तो ऐसा ऑप्शन लग रहा होगा द ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं, कोई समय नहाने का नहीं होता है। कुछ लोग दोपहर में नहाते हैं, कुछ लोग शाम में नहाते हैं, लेकिन प्रातःकाल सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा होता है आपका, प्रातःकाल होता है। प्रातःकाल आपको स्नान करना चाहिए, तो बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 166, केसों को गंदा रखने से कौन सा परजीवी सिर में पड़ जाता है, तो जू। केसों को मतलब बालों को गंदा रखने से क्या हो जाता है, जू हो जाते हैं बालों में, तो ये परजीवी होते हैं, तो ये भी ऑप्शन बा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 167 पे देखते हैं, मादा जू प्रतिदिन कितने अंडे देती है, आठ से बारह। सोचिए आपके अगर बालों में एक जू हो जाए तो वो आठ से बारह अंडे देती है तो एक दिन भी अगर आपके बालों में रहेगा तो बारह जू हो जाएँगे। बारह से और बढ़ते चले जाएँगे तो लाखों में पहुँच सकते हैं। तो इसीलिए केसों को साफ रखना चाहिए। तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 168 पे जुओं का संक्रमण किस प्रकार होता है? संपर्क से, संपर्क से हो जाता है संक्रमण। तो ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 169 पे देखते हैं, जुओं के काटने से होने वाले ज्वर का नाम। टाइफस ज्वर जो होता है जुओं के काटने से हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं 170 पे दांतों की सुरक्षा के लिए क्या नहीं करना चाहिए? दांतों की सुरक्षा के लिए गर्म खाना खाने के बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, इससे दांत आपके खराब हो जाते हैं। जब गर्म खाना खाते हैं फिर आप ठंडा पानी पी लेते हैं। नेक्स्ट देखिए 171 पे छोटे बालकों को पढ़ने की पुस्तकें होनी चाहिए। तो आ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, बड़े प्रिंट की, बड़े बड़े प्रिंट की होगी तो अच्छे से आप बालक जो है पढ़ सकेंगे, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 172 पे देखिए, दही बिलोने में कौन सी क्रिया आती है? दोनों हाथ पैर आगे पीछे करना, तो द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 173 पे बालक के शरीर में जन्म से जन्म के समय कितनी हड्डियां होती हैं? तो जन्म के समय 270 हड्डियां होती हैं, तो द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 174 में कौन सा रोग संक्रामक नहीं होता है? एड्स जो होता है संक्रामक रोग नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए 175 पे व्यायाम में अभ्यास सीखने का सूत्र है। कठिन से सरल की ओर, सरल से कठिन की ओर, पूर्ण से अपूर्ण की ओर, इनमें से कोई नहीं, तो इनमें से कोई नहीं, द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए 176 पे कौन सा लक्षण हैजे का नहीं है? कौन सा लक्षण है जो हैजे का नहीं है? तो आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, खांसी आना। खांसी आना क्या होता है? हैजे का लक्षण नहीं होता है। तो अभी इसमें 176 तक आप लोग क्वेश्चन को रीड करिए, अच्छे से पढ़िए, फिर नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताएंगे। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स। तो आप लोग इतना रीड करिए क्वेश्चंस को, इसके बाद नेक्स्ट यूनिट के क्वेश्चंस आपको बताऊंगी।